Archana's veg Pakshala में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं उपवास के लिए lauki ki Ring बनाने जा रही हूँ। ये मेरी इनोवेटिव रेसिपी है। तो ये मैंने घर में बनाई थी, ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई, तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों के साथ में शेयर की जाए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आप इसे ज़रूर बनाइए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। हमने एक कच्ची वाली लौकी ली थी और इसको गोल गोल काट दिया है और इसके अंदर के हिस्से को निकाल देंगे और एक रिंग जैसा हम निकाल लेंगे। तो इसको हम नमक डाल के थोड़ी देर तक पानी में भिगो के रख देंगे। अब हम पकौड़े के समान घोल तैयार करेंगे। तो हमने थोड़ा सा एक बाउल में नमक डाला है और सिंघाड़े का आटा डाला है। आटा हमें अंदाज से लेना है, हमने एक कप डाला है। इसमें हम जीरा के थोड़े से सीड डाल देंगे और टमाटर का पेस्ट डाला है और इसी के अंदर थोड़ा सा हमने हरी मिर्ची भी पीस ली थी। आप इसमें काली मिर्च और अपने पसंद के मसाले भी डाल सकते हैं। जब घोल बनकर तैयार हो जाएगा तो घोल को हम कुछ देर के लिए साइड में रख देंगे। तब तक हम लौकी में से रिंग निकाल लेंगे। तो लौकी का हमने छिलका ऑलरेडी निकाल दिया था, उसको हमने फेंक दिया था और फिर इसके हमने गोल गोल टुकड़े काट लिए थे, पानी में भिगो दिए थे। अब इसको किसी कुकी कटर की सहायता से इसका हम बीच का हिस्सा निकाल के अलग कर देंगे और जो बीच का हिस्सा है इसे हम फेंकेंगे नहीं, इससे सब्जी या और भी कोई चीज बन सकती है, तो इसे फेंकना नहीं है बिल्कुल भी। तो इस तरह से कुकी कटर से हमने इसके गोल गोल से रिंग निकाल के अलग कर लिए हैं और बीच के हिस्से को हम अलग रख देंगे, वो हम सब्जी बनाएँगे उसकी। तो सारे इसी तरह से हम काट लेंगे और कुकी कटर ज़्यादा शार्प है तो हाथ में लगेगी, इसलिए कपड़ा आप लगा सकते हैं। तो हम सारे रिंग निकाल के अलग रख देंगे और तब तक हम अब हम इसको एक कढ़ाई लेंगे और इसको फ्राई करने की तैयारी करेंगे। तो हमने एक कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। अब हम एक प्लेट में सफ़ेद वाले तिल ले लेंगे और तिल उपवास में खाते हैं तो इसके लिए हम सफ़ेद तिल अच्छी तरह से फैला देंगे और ये जो रिंग है इसको हमने जो घोल तैयार किया था इस घोल के अंदर घुमा देंगे एक तरफ से। तो सारे रिंग के अंदर घोल लिपट जाना चाहिए और फिर एक एक रिंग को हम उठाएँगे और तिल में डालेंगे। तो इसी तरह से हमें सभी रिंग को उठा उठाकर तिल में डालना है और रिंग के चारों तरफ तिल चिपक जाता है। तो सारे रिंग हम इसी तरह से बना लेंगे और उसको एक ट्रे में अलग से रख देंगे। ट्रे या थाली में अलग से कुछ देर के लिए हम इसको रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। तुरंत हम इसको फ्राई करेंगे तो तिल तेल में निकल जाते हैं, जिससे तेल खराब हो जाता है। तो हमें पहले इसको लपेट देना है सब तिल को। सिंघाड़े के आटे के अंदर ये अच्छी तरह से चिपक जाएँगे, फिर इसको हम बाद में फ्राई करेंगे।
सभी रिंग को सिंघाड़े के आटे के घोल में लपेटकर तिल में डुबा डुबाकर हम एक प्लेट में अलग रख देंगे। आप इस तरह से तिल को एक कटोरी में भी ले सकते हैं और कटोरी में भी लेकर इस तरह से आप एक एक रिंग को इसमें लपेट दीजिए और इसको ट्रे या थाली में रख देना। अब हम चेक करेंगे, यदि तेल हमारा गर्म हो गया है तो हम जितनी एक बार में कढ़ाई में रिंग आती है उतना हम डाल देंगे और इसको हम फ्राई करेंगे। एक बार में हमने तीन डाल दिए हैं अभी कढ़ाई में और इसे जब ये ऊपर आ जाएँगे तो इसको हम धीरे धीरे दूसरी साइड से भी पलट देंगे और इसको हमने आँच हाई मीडियम रखी है। हाई मीडियम आँच पर जब ये पकेंगे तो अंदर तक पक जाती है लौकी। और नमक तो हमने लौकी में भी डाला ही था थोड़ा सा और ये बहुत ही मस्त एकदम कुरकुरे से बनते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जो लोग लौकी नहीं खाते हैं उन्हें भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आएँगे। तो ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। देखिए दोनों तरफ़ से कितने अच्छे कलर में भी फ्राई हो गए हैं। तो इसे हम हाई मीडियम आंच पर हमने इसे फ्राई किया है। जब ये अच्छी तरह से सिक जाएँगे तो हम इस तरह से उसको निकाल लेंगे ताकि तेल कढ़ाई में ही गिरे। बस इसी तरह से लौकी के सारे रिंग बनाकर हम तैयार कर लेंगे। और ये इतनी ज़्यादा टेस्टी डिश है, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि इसको बनाने के लिए व्रत का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। आप इसे किसी भी time evening tea time snacks के रूप में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। पार्टी स्टार्टर के रूप में आप इसे बना सकते हैं। ये स्टार्टर के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन डिश है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। लीजिए, तैयार हो गई है हमारी स्वादिष्ट lauki ki Ring. तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अपनी मनपसंद की कोई भी चटनी के साथ में इसे सर्व कर सकते हैं। मैंने धनिया की चटनी और गाजर टमाटर की चटनी और नारियल की चटनी के साथ में इसे सर्व किया है। इन चटनी की रेसिपी मैं आने वाली वीडियो में ज़रूर दूँगी, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, सबको बहुत पसंद आती है। और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब खूब ख्याल।